अस्सलाम वालेकुम। सो आज हम Lipid metabolism के बारे में डिस्कस करेंगे। मेटाबॉलिज्म स्टार्ट करने से पहले लिपिड के कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनके बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। सो फर्स्ट लिपिड की डेफिनेशन क्या है, लिपिड होता क्या है? ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि कंसिस्ट करता है फैटी एसिड पे एंड उसके डेरिवेटिव्स पे। ठीक है, ये इसकी डेफिनेशन है। जितने भी लिपिड्स हैं वो फैटी एसिड पे कंसिस्ट करते हैं एंड उसके डेरिवेटिव्स पे। ये वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं एंड ऑर्गेनिक जो सॉल्वेंट्स हैं उनमें ये सॉल्युबल होते हैं। ये तो हो गई इसकी जनरल सी डेफिनेशन। अब हमें जो है मेटाबॉलिज्म की ज़रूरत क्यों पड़ती है, जो लिपिड की हम मेटाबॉलिज्म करते हैं इसकी वजह क्या है। अब देखें, अगर तो आपने बहुत ही हाई मील खा लिया है, काफ़ी कार्बोहाइड्रेट, फैटी एसिड ऐसा मील खाया है जिसमें काफ़ी ज़्यादा फैट्स हैं, तो अब होगा क्या, जो बॉडी में एक्स्ट्रा फैट होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा एडिपोज टिश्यू में। ठीक है, ऐसा फूड जो कि आप जिसमें काफ़ी हाई जो है फैट्स थे, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी थी, वो जाके कन्वर्ट हो जाएंगे एडिपोज टिश्यूज़ में एज अ फैट। ठीक है, अब अब अगर आप ऐसे स्टेट में हो, फास्टिंग स्टेट में हो, आपने काफ़ी टाइम से कुछ नहीं खाया एंड जितनी भी बॉडी में ग्लूकोज था वो यूज़ हो गया है एंड जो ग्लूकोज का लेवल है वो बॉडी में वो बहुत कम है। अब इस कंडीशन में क्या होगा, जो एडिपोज टिश्यूज़ हैं जिनमें जो फैट है स्टोर है, वो क्या करेगा, वो ब्रेक डाउन होगा, ब्रेक डाउन उनकी स्टार्ट होगी और वो बॉडी को क्या करेंगे, एनर्जी प्रोवाइड करेंगे। सो मेनली जो फैटी एसिड्स हैं जब वो एडिपोस में स्टोर होते हैं वो बहुत हाई एनर्जी जो है बॉडी को प्रोड्यूस करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। अब होगा क्या, इसमें जो लिपिड का मेन स्टोरेज पार्ट है वो है टैग, मीन के ट्राई एसाइल ग्लिसरेट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरेज है लिपिड का। अब इसमें होगा ये कि जो टैग है जो कि स्टोरेज फॉर्म में है लिपिड्स की, अब हमें इसकी ब्रेकडाउन करनी है। अब होगा क्या, ये देखिए जो टैग है ये lipoprotein के ज़रिए, ये लिपो जो प्रोटीन है ये एज अ कैरियर यूज़ होती है जो कि एडिपोज टिश्यूज़ में फ़ैट को जाके स्टोर करती है। अब जो टैग है वो उसने स्टोर होना है, वो क्या करेगा, जो टैग है वो lipoprotein के साथ कनेक्ट करेगा, इसके थ्रू ये एंटर करेगा ब्लड में, ब्लड से देन ये जाएगा एडिपोज टिश्यूज़ में एंड वहाँ पे जाके ये स्टोर हो जाएगा। सो, जो एडिपोस ये जो lipoprotein है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन है। इसके बारे में, इसके जो है आगे क्लासेस के बारे में इसको आप इस, इसको डिटेल से आपको पता होना चाहिए। सो lipoprotein है, इसके नेक्स्ट आगे से फोर पार्ट हैं, ये फोर पार्ट में डिवाइड होती है। फर्स्ट है काइलोमाइक्रोन्स, सेकंड है V L D L and third है L D L and four है एच डी एल। ये मेन क्लासेस हैं lipoprotein की जिसमें वो डिवाइड होती है जो डिफरेंट जो बॉडी के पार्ट्स में है। अब जो काइलोमाइक्रोन्स है ये प्रेजेंट होती है इंटेस्टाइन में, यहाँ ये प्रोड्यूस होती है थ्रू डाइटेरी लिपिड से। जो डाइटेरी लिपिड्स हैं बॉडी में, ठीक है, वो प्रोड्यूस करते हैं काइलोमाइक्रोन्स को इन इंटेस्टाइन में।
लिपिड्स में। सेकंड वन है वी एल डी एल, ये लीवर में प्रोड्यूस होती है थ्रू अगर आपने बहुत ज़्यादा हाई मील ले लिया है जिसमें रिच में था कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। अगर तो ऐसे ऐसा खाना खाया है आपने जिसमें बहुत ज़्यादा जो है कार्बोहाइड्रेट्स था, तो उसमें क्या होगा, जो लीवर में L D L, V L D L है वो प्रोड्यूस होगा। अब नेक्स्ट है एल डी एल, इसमें क्या होगा, ये ब्लड कैपिलरीज में प्रोड्यूस होता है। ये तब प्रोड्यूस होता है जब ट्राई एसाइल ग्लिसरेट की डाइजेशन होती है, तब ये जो है lipoprotein प्रोड्यूस होती है। लास्ट वन है एच डी एल, ये आल्सो लीवर में प्रोड्यूस होती है एंड इसका काम क्या है, ये टिश्यू से जो कोलेस्ट्रॉल है उसको लाती है लीवर में, ठीक है। टिश्यूज से जाके कोलेस्ट्रॉल को लाती है लीवर में, ये इसका मेन काम है। सो, ये मेन ओवरव्यू है लिपिड का, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। एंड आल्सो अगर जब हम मेटाबॉलिक स्टार्ट करेंगे तो मेटाबॉलिक स्टार्ट करने से पहले इसके डिफरेंट प्रोसेसेस हैं, ठीक है। फर्स्ट है लिपोजेनेसिस, सेकंड है लिपोलाइसिस, थर्ड वन है beta beta oxidation of fatty acid, fourth one है कीटोजेनेसिस एंड लास्ट वन है कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो ये मेन है, beta oxidation, ketogenesis, cholesterol synthesis. जो ऊपर वाले टू हैं वो इतने मेन नहीं हैं। सो हम इनको डिटेल से स्टडी करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आई होप सो आपको जो है इंट्रो एंड इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं लिपिड के उनके समझ आ गई होगी। इनको आपने लाजमी करना है, एम सी क्यूज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली लिपोप्रोटीन्स।